ऑफ जुलाई 2020 और आज हम हिंदू एडिटोरियल मॉर्निंग में स्टार्ट कर रहे हैं ताकि टाइमली आपके पास आ जाए। कोशिश करूंगा कि डेली मॉर्निंग में ही आपको मैं दे पाऊँ। लेक्चर प्रेजेंट करता हूँ मैं धर्मेंद्र सिंह राणा। आपको कभी भी कोई इशू हो तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। मुझे मेल करने के लिए आप मेरी पर्सनल मेल आईडी भी ले सकते हैं, जिस पर आप मेल करना चाहेंगे तो आपको एक नॉर्मल सी चीज़ है, डी सॉरी मैं ऐसे सही कर देता हूँ। आपको जब भी हमें मेल करना होगा तो आपको लिखना होगा D P S Rana for you at the rate Gmail dot com. इस पर आप बेटा कभी भी हमें मेल कर देंगे तो चीज़ें आपके पास पर्सनली पहुंच जाएंगी। आपको कोई भी इशू होगा तो आप इस पर मेल करते रहिए, आपकी चीज़ें आपके सामने होंगी। आइए बिना देरी के अपने न्यूज़ एनालिसिस के पोर्शन को स्टार्ट करते हैं। मैंने कल भी आपसे कहा था कि मैंने थोड़ा पैटर्न चेंज किया, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, तो मैं इसी पैटर्न पे रहूँगा। तो अब इसी पैटर्न पे हम चलते हैं। चलिए न्यूज़ एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले आज की सबसे बड़ी न्यूज़ है कि अब हमारे यहाँ जो न्यू हाइक है कोविड नाइन्टीन के केसेस का, वो एक दिन में 22,264 है और ये हाइक बढ़ता ही जा रहा है। देखिए ये नहीं कि स्टेट में कहीं डिक्लाइन है कहीं इंक्लाइन है। एक सबसे बड़ा इशू है कि हमारा कल्चर चेंज हो रहा है और उस कल्चर को हम फॉलो नहीं कर रहे हैं। अभी भी हम मास्क नहीं वेयर कर रहे हैं, अभी हम सीरियसनेस को इसकी समझ नहीं रहे, अभी भी हम सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो अप नहीं कर रहे, अभी भी हम लोगों को और चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं। तो देखिए जब तक ये चीज़ें होंगी प्रॉब्लम रहेगी रहेगी, वो चीज़ें लगातार बढ़ती जा रही हैं। तो हमें कोशिश करनी है कि इसे हम कंट्रोल करें, प्रिकॉशंस लें। देखिए प्रिकॉशंस ही लेंगे तभी बाकी बिजनेस जो बंद है वो भी खुल पाएंगे। तो हम सबको मिल के साथ देना है, तो इससे कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए हम सबको अपने ऊपर ध्यान देना पड़ेगा ही। इसके बाद 1.5 किलोमीटर क्लैश जो था साइट का वो ख़त्म हो गया है और अब ये दोनों कंट्रीज़ जो हैं यार दूर दूर हो गई हैं, बट 30 दिन तक पेट्रोलिंग का राइट नहीं है इंडिया को, तो वो ऑफ लिमिट है, बफर जोन क्रिएट किया गया है, उसमें कोई नहीं जाएगा। ये 14 पॉइंट तक पेट्रोलिंग करती थी, अब ये नहीं करेगी। तो दोनों साइड जो है विद इन 60 किलोमीटर्स में 80 लोग ही रख सकती हैं, 40 ही रखेंगे, 40 वो रखेंगे, तो एक बड़ी चीज़ है। उसके बाद आ, जो centre lay down the vaccine trial norms, तो वैक्सीन के ट्रायल नॉर्म्स हैं उनको थोड़ा ले डाउन करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा किस तरीके के क्या है। हमें याद रखना है कि भाई जो ड्रग्स बन रहा है वो ऐसा ना हो कि बनने के बाद हमें प्रॉब्लम दे, तो ह्यूमन ट्रायल्स पहले आ जाएं, उसके बाद देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, कैसे होता है, तो वेट करते हैं उसके लिए। ब्लिक फ्लैप बेटा ये आपसे पूछा जा सकता है, थोड़ा इम्पॉर्टेंट है। हमारे यहाँ एक बर्ड विंग है, बटरफ्लाई है बेटा, बहुत फेमस, और ये हमारे यहाँ सबसे बड़ी बटरफ्लाई मानी जा रही है आज की डेट में, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इसकी लेंथ 190 मीटर एम एम है। ये आपकी है बटरफ्लाई जिसके बारे में बात हो रही है। इसका सर्वे किसने किया ये भी आपको ध्यान रखना है। इसका सर्वे जो करता है वो करता है university of Chinese academy of science in Yuan, ठीक है, and Peter Semtrak of the butterfly research centre in Bhimtal Uttarakhand. ये सब इसकी स्टडीज़ करते हैं, उसके थ्रू है। आप इमेजेस यहाँ देख लीजिए, आपको चीज़ें पता चल जाएंगी। इसके बाद एक डॉक्टर साहब मिले हैं जो दिल्ली में थे। ये क्या करते थे, फेक सर्टिफिकेशन बनाते थे और लोगों को जेल से छुड़ाने के लिए। तो ये डॉक्टर नायर साहब हैं, इनको लाइसेंस जब्त कर दिया गया है एक साल के लिए और क्रिमिनल प्रोसीडिंग चलेंगी। प्रोसेस ने सर्च करने के लिए विकास दुबे के लिए और चीज़ें बढ़ा दी हैं। एमपी में भी ढूंढा जा रहा है, उत्तराखंड में भी ढूंढा जा रहा है, इवन दिल्ली में भी कहा है अलर्ट कर दिया गया है, यूपी के अंदर हर जगह ढूंढा जा रहा है, नेपाल ढूंढा जा रहा है। तो वेट करते हैं क्या उसी से रिलेटेड आर्टिकल था आपका न्यूज़ में, आप पढ़ सकते हैं। एलजी पॉलीमर अरेस्टेड हैं। इसमें क्या हुआ था बेटा, यहाँ पर एक पॉलीमर फैक्ट्री है एलजी की, यहाँ पे सारे ऑफिसर्स बारह लोग इंक्लूडिंग मैनेजिंग डायरेक्टर गिरफ्तार कर लिए गए, क्योंकि यहाँ पर कूलेंट का ध्यान नहीं दिया गया और बहुत हैवी गैस निकल गई जिससे कई लोगों की डेथ हो गई, तो उससे रिलेटेड है, इसे देख लीजिएगा। Top priority to complete strategic road. देखिए स्ट्रेटेजिक रोड जो पहले से बन रही थी उसको बंद नहीं किया जाएगा, उसको बनाया जाएगा, उसको आगे बढ़ाया जाएगा। इसके साथ और भी चीज़ें हैं, ये और भी इंपॉर्टेंट रोड्स बना रही है, बारह रोड्स बना रही है एक हज़ार पैंसठ किलोमीटर में यूटीज़ जे एंड के एंड लद्दाख में, और सिक्किम में बासठ किलोमीटर की। तो इनका रोड कंस्ट्रक्शन है जो चल रहा है और इसको रोकना नहीं, उल्टा बढ़ाना है। एलईसी में इसी को लेकर डिस्प्यूट चल रहा था, बट उसके बाद भी हम इसे करते जा रहे हैं। तो इसी की मीटिंग हुई थी जिसमें सब लोग बैठे थे, वही चीज़ें आपके सामने। यूएस ने कहा है कि भैया कास्टसा हम नहीं हटाएंगे अभी, ये यहाँ जैसे हमारी रशिया के साथ डील हुई, हमने वहाँ से इंक की अपनी डील, उसके बाद ही इनको प्रॉब्लम हो गई, इन्होंने कहा ऐसा आप कर नहीं सकते। तो इसी पर है, सैंक्शन से और भी इम्प्रूव कर सकते हैं, कर लें। अट्ठारह हज़ार एक सौ अड़तालीस करोड़ का सैंक्शन डील हुई है जो साइन हुई। Oxford vaccine at least five six months away. Oxford की एक वो है मेडिसिन जो छः मंथ अवे, तो ये कह रहे हैं क्लिनिकल ट्रायल एंड और सारे ट्रायल प्रॉपरली होने चाहिए, तो अगर टेस्टिंग ठीक से होगी और सब कुछ सही होगा तो ही हमें फ़ायदा होगा, देख लीजिएगा। एन आर आई जो हैं डेस्परेट हैं, वो चाहते हैं यूएई वापस चलाएं, यूएई नॉर्मल हो गया, यहाँ पर डिस्प्यूट चल रहा है। इंडिया कैरियर को वहाँ उड़ने को और वो उनके कैरियर्स को हमारी कंट्री में।
उड़ने नहीं दे रही हैं। तो यही कह रहे हैं एन आर आईज़ की ये डिस्प्यूट जितनी जल्दी हो सके प्लीज़ क्लियर करें, क्योंकि वहाँ नॉर्मल लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है, हमारी जॉब्स खो जाएंगी। चार्टर प्लेन से हर बंदा जा नहीं सकता क्योंकि दो लाख रुपए लेगा फ्लाइट का। चाइना ने इंटरनेट सेंसर कर दिया हांगकांग में। हांगकांग में अब बिना किसी वारंट या बिना किसी रीज़न के आप किसी को जेल में रख सकते हैं। जो आपका चाइना मेन में पीआरसी में पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना में फैला हुआ था, वो सारी चीज़ें इधर आ गई। देखिए हांगकांग ने प्रोटेस्ट इसीलिए किया था क्योंकि बिल पास ना हो, बट अब चाइना अपनी मोनोपोली दिखा रहा है और अपनी पावर दिखाते हुए ये सारे काम करता जा रहा है। इसके बाद ऑनलाइन ओबिडेंस हुआ था इसका, जिसके थ्रू ये चीज़ की गई। टिकटॉक कहा जा रहा है शायद यूएस में भी बैन करेंगे, पॉम्पिनो आए थे, इन्होंने बोला है, तो हो सकता है बैन हो जाए। जैर बोल्सोनारो एक आपके प्रेसिडेंट है ब्राज़ील के, ये कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हुए हैं। अभी इंडिपेंडेंस डे परेड हुई थी जिसमें इन्होंने मास्क नहीं पहना था और सबसे हाथ मिला रहे थे। जो सुलेमान जी को मारा गया था, सुलेमानी जी को यूएस ने मारा था, यूएन एक्सपर्ट कहते हैं ये अनजस्ट था, गलत था, ये नहीं होना चाहिए था। तीन जनवरी को उनको मारा गया था। फ्लड आया हुआ जापान में, पचपन लोग मर चुके हैं और बहुत बुरी हालत है, तो उनको बचाने की पूरी कोशिश चल रही है। इसके बाद बेटा एक सौ सोलह दिन के बाद क्रिकेट दोबारा स्टार्ट हो रहा है, देखिए क्या होता है। हिंदू एडिटोरियल में डेज ऑफ डिसएंगेजमेंट कहा जा रहा है। डेज ऑफ डिसएंगेजमेंट तो सही है, हम डिसएंगेज कर रहे हैं, हम सब कुछ कर रहे हैं, बट सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या आता है बेटा कि क्या डिसएंगेज करने के बाद हमारा काम चल जाएगा? नहीं चलेगा। हमें डिसएंगेज करने के बाद भी बहुत सारी चीज़ें समझनी है। देखिए चीटिंग करना एक कॉमन चीज़ है, वो पेट्रोलिंग को हमें एज अ सरप्राइज़ दे देते हैं और हम फंस जाते हैं। तो हमें बहुत ध्यान देना है कि ऐसी कोई चीज़ ना हो और हम बहुत अवेक रहें। कई बार ऐसा पहले भी हो चुका है, तो ये चीज़ें हमें हमेशा ध्यान रखनी है कि हम अपनी पोजीशन को वेकेट कर रहे हैं, ऐसा ना हो कोई और रीऑक्यूपाई कर ले, जो आपका कारगिल वॉर के टाइम पे भी हुआ था। तो बफर जोन जो क्रिएट हुआ है पेट्रोलिंग फ्री पीरियड, उसको ध्यान रखा जाए। जो ट्वेंटी इंडियन सोल्जर्स मरे उनके बारे में ज़रूर बात करनी चाहिए, हमें देखना चाहिए क्लैशेस हुआ, इसको ऐसे ही नहीं छोड़ देना चाहिए। दूसरा, अब पीएम मोदी और चाइनीज़ प्रेसिडेंट को भी आपस में फिर से बात रिज्यूम करनी चाहिए, क्योंकि देखिए बैलेंस रिलेशनशिप नेबर्स को रखने पड़ेंगे, तो हमें सोचना है इसे हम कैसे बैलेंस कर सकते हैं। अगला editorial in stand off keeping an eye on the nuclear ball. देखिए हम कन्वेंशनल वॉर की बात करते हैं, एलएसी में अभी तक कन्वेंशनल वॉर है, पर चाइना ने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल्स और अपनी न्यूक्लियर मिसाइल्स बहुत अच्छे से बढ़ा रखी हैं। एम आई आर वी है, multiple independently targetable re entry vehicles हैं, व्हीकल के थ्रू लॉन्च करते हैं, कहीं पर भी लॉन्च कर सकते हैं। इनके पास इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, चार हज़ार किलोमीटर तक मार कर सकती है। इसके बाद कई सारी चीज़ें हैं, पीआरसी ने सारी चीज़ें की, न्यूक्लियर आरसीएल अपना बढ़ा लिया, सब कुछ कर लिया। और इनके जो वॉरहेड्स हैं इसमें two point nine plus minus zero six metric ton है, मतलब ये point zero six plus minus कर सकते हैं। बल्कि इंडिया की जो हालत है वो है point six plus one five, मतलब हम सिर्फ पचहत्तर तक की वेट को ले सकते हैं मिलीटन्स में। तो बड़ी चीज़ है टन्स में, सॉरी मैट्रिक टन्स में तो एक बहुत बड़ा इशू होता है। अब इनके न्यूक्लियर वॉरहेड जो हैं 290 थे, उसके बाद 320 हो गए अब 2020 में। इंडिया के पास वॉरहेड 150 हैं, पाकिस्तान के पास 160 हैं और यूएस के पास ऑलमोस्ट 1000 आज की डेट में। तो हमें ये देखना है कि इंडिया का डिसीजन मेकिंग क्या होगी। एलएसी में न्यूक्लियर वेपन्स ना आए, इनको कंट्रोल करना है, सब सारी दुनिया से कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, तो चाइना बढ़ा रहा है क्योंकि यूएस और रशिया के बराबर पहुंचना चाहता है। चैलेंजेस इंडिया के लिए और भी हैं, देखना है कि किस तरह करेगा, क्योंकि देखिए इनकी जो D F twenty six I R M B M है ये इतनी है कि इन्होंने जहाँ पर पोस्ट कर रखी है अस्कई चीन के पास, वहाँ से ये कभी भी 4000 किलोमीटर की मारक क्षमता में सबको कंट्रोल कर सकती है। हमें गार्ड करना है अपने टेरिटरीज़ को, हमें बहुत अवेक रहना है, हमें सोचना है और न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन जो हमारी है उसको हम हमेशा फॉलो करके चलेंगे। लेट एंट्रेंट हैं, एक हैं कैनी वेस्ट, ये एक रैप सिंगर हैं, इन्होंने कहा है कि ये भी कंटेस्ट करेंगे इलेक्शन दो लोगों के खिलाफ, डोनाल्ड ट्रंप और ली बेडेन के खिलाफ। और देखिए ये हुआ, ये तो फ़नी नहीं था, इससे ज़्यादा फ़नी हुआ एलॉन मस्क जो सीईओ हैं टेस्ला के, उन्होंने इन्हें फुल सपोर्ट कर रही है बोल दिया है। तो अगर ये होता है तो देखिए पॉलिटिक्स में एक और बंदा यूएस पॉलिटिक्स में जुड़ रहा है, देखिए इससे क्या बेनिफिट होता है। इसके बाद फिलीपींस वाला इशू है, साउथ चाइना सी से रिलेटेड है। यहाँ पर देखिए बहुत बड़ी चीज़ क्या है, पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना एक बहुत बड़ा काम करती है कि जहाँ पे आइलैंड्स नहीं होते वहाँ आर्टिफिशियल आइलैंड बना के ई जेड को अपने पास रख लेती है। ई जेड की जोन में आकर जितनी भी नेचुरल चीज़ें होती हैं उनको एक्सप्लॉइट करने लगती है, जैसे ऑयल एंड ऑल, और वो एक्सप्लॉइटेशन अभी भी चल रहा है, तो बहुत बड़ा इशू था। जैसे चक्कर में एक लड़की ने इन्हें रोका, सॉरी, तो ये बहुत बड़ा इशू होता है, इसको हमें ध्यान रखना है। अब ये कुछ भी कर सकते हैं, जो ई जेड हमारा लॉस चीज़ें होती हैं उसमें ये कोई भी चीज़ आपकी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। ई ई जेड में ये अपने एक्सप्लॉइटेशन कर सकते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज को उठा सकते हैं। फिलीपींस इनके अगेंस्ट खड़ी होती है, इंटरनेशनल कोर्ट में भी जा चुकी है, सब कुछ कर चुकी है, बट इसका कोई बेनिफिट नहीं हुआ। चाइना जो है आसपास अपनी चीज़ें बढ़ाता जा रहा है, बढ़ाने के साथ बंकर से लेकर हर चीज़ बनाना जा रहा है। अब ये एक्सप्लॉइटेशन बढ़ता जा रहा है। मलेशिया में भी ये चीज़ कर रहा है, फिलीपींस में भी कर रहा है। फिलीपींस की कंडीशन थोड़ी बुरी है, अभी इसने अपनी पहली कुछ वॉरहेड्स मंगाने स्टार्ट किए हैं अपनी नेवी को देने के लिए, पर इनकी कंडीशन इतनी स्ट्रांग नहीं है कि इन चीज़ों को अकेले कर पाएँ, तो इसलिए ये मजबूर हैं चाइना से बैटल नहीं करने के चक्कर में। फिलीपींस इनकी बातों को मानता है और एक्सेप्ट कर लेता है, बल्कि जो गलत है उसे भी एक्सेप्ट करना पड़ता है। तो इंडिया को भी देखना है, इंडिया यहाँ पे क्या कर सकता है। इंडिया को अगर साउथ एशिया में अपनी प्रेजेंस बढ़ानी है तो जैसे सोचना पड़ेगा कि इंडियन ओशन में जैसे चाइना बढ़ा रहा है, साउथ चाइना सी में ये बढ़ाए, फिलीपींस को सपोर्ट करें, वॉरहेड्स दें, सब कुछ करें और ट्राई सर्विसेज दे सकते हैं।
अंडमान निकोबार में पोस्टेड हैं। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो देखते हैं क्या होता है। देखिए, इंडिया को भी रोल प्ले करना है इन चीज़ों को कवर अप करने के लिए, क्योंकि फ्रेंडशिप होगी तभी फ़ायदा होगा। इसके बाद बॉलीवुड मैनी मेलोडीज़, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सुशांत सिंह राजपूत की डेथ के बाद आया था। जो नेपोटिज्म की बात चल रही थी उसके बारे में बात की है कि ये नेपोटिज्म नहीं है, एक एलिट क्लास का ग्रुप है। देखिए बॉलीवुड में सबसे बड़ी चीज़ है कि आप दलित और शोषित को वैसे नौकरी नहीं देते, जिनको काम करने देते हैं वो भी एलिट क्लास के हैं। आपके जो डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, राइटर्स हैं, वो सब एलिट क्लास से आते हैं। सिंगल स्क्रीनिंग बंद कर दी तो लोकल लोगों को बिल्कुल हटा दिया गया। कुछ लोग हैं जो अच्छा काम करते हैं और प्ले करते हैं। फिल्म मेकर्स कई सारे ऐसे हैं जिनको अच्छा भी माना जाता है इन चीज़ों के लिए, कुछ लोगों को बुरा माना जाता है। तो ये डिपेंड करता है किस तरीके के लोग आपको मिलते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, फिल्म मेकिंग बहुत बड़ा मार्केट है जिसमें इस वक्त बॉलीवुड में बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। बहुजन, दलित, आदिवासी, इन लोगों को काम नहीं मिलता। पुअर्स को दूर रखना है, सिंगल स्क्रीनिंग ख़त्म कर दी गई है। अब कुछ ही चीज़ रह गई हैं, जब सिंगल स्क्रीनिंग ख़त्म कर दी गई, मल्टी स्क्रीन में सब जा नहीं सकते। कुछ बॉलीवुड डायरेक्टर्स हैं, अरुणा कश्यप, दिवाकर बनर्जी, जो क्वालिटेटिव अच्छी मूवीज़ बनाते हैं। साउथ में भी अगर आप देखें अच्छी मूवी बन रही है, मराठा में भी कुछ अच्छी मूवीज़ बनती हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि बॉलीवुड में ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही लोग हैं, बहुत लोग हैं, बट कुछ लोगों के चक्कर में नेपोटिज्म फॉलो की जाती है और कंडीशन बिगड़ती चली जाती है। आज बेटा मेंस के दो क्वेश्चंस आपको मैंने दिए हैं, आप लिख लीजिएगा। तो कोशिश करिएगा इन दोनों क्वेश्चंस को लिखने के लिए। Present crisis provided the several opportunities for the real parliamentary change in our country. दूसरा, the management of lockdown crisis situation and country will shape balance of power between centre and state justify. ये दोनों आपको क्वेश्चन लिखने हैं। आज का एडिटोरियल सेक्शन आपको अच्छा लगा, न्यूज़ एनालिसिस अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बीच में थोड़ी गड़बड़ के लिए I am sorry. Take care, God bless you all, bye bye.